हिंदु धर में सभी 36 करोड देवी देवताओं की पूजा की जाती है जिसमें हनुमान बावा को विशिश तोर पर पूजा जाता है यह तो आप जानते ही होंगे कि मंगलबार का दिन हनुमान जी का माना जाता है इस दिन बजरंग वली की पूजा सचे मन से कर ली जाए तो मन चाहा फल मिलने लगता है राम भक्त हनुमान को काफी जादा बल शाली माना जाता है इनकी पूजा करने से सभी पापों से मुक्ती भी मिलती है मंगलवार के दिन हनुमान बावा की पूजा की जाती है इस दिन उनके भक्त हनुमान चालीसा का पाठ भी करते हैं यदि आप राशी के नुसार हनुमान चालीसा का पाठ करें तो इसका फल और भी अधिक मिलता है चलिए आपको बताते हैं मेश राशी वालों के लिए हनुमान चालीसा का पाठ उत्तम होगा काफी फाइदा होता है वरश राशी वाले शिब चालीसा का पाठ करें मितुन राशी के लोग सरस्वती चालीसा का पाठ करें तो अच्छा रहेगा कर्क के लिए उत्तम फल्दाई होगा शिब चालीसा सिंग राशी वाले दुर्गा चालीसा का पाठ करें लाब होगा कन्या राशी के लोगों को गैतरी चालीसा का पाठ करना चाहिए तुला राशी वालों के लिए उत्तम होगी शिब चालीसा वहीं व्रशिक राशी के लोग हनुमान 40 का पार्ट करें तो काफी शुब माना जाता है धनुराशी वालों के लिए दुरगा 40 का पार्ट शुब होगा मकर राशी के लोग शनी 40 का पार्ट सबसे करते हैं तो सबसे ज़ादा उत्तम होता है कुम राशी वालों को सरस्वते चालीसा के पाठ से अध्भुद लाब होगा, मीन राशी के लोगों को गैतरी चालीसा का पाठ करना चाहिए, लाब ही लाब होगा Next 9, बक्ति सागर से आकाश की रिपोर्ट